नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand_Dharma_Sanmarg। कार्तिक मास में शुक्ल पक्ष में नवमी तिथि को आंवला नवमी के रूप में हम मनाते हैं और इस दिन बहुत सारे विधि विधान हैं। अक्षय पुण्य की प्राप्ति होने के साथ जीवन में जो कर्ज की समस्या है उससे भी मुक्ति मिलती है और धन की समस्या से भी मुक्ति मिलती है। तो इस दिन कुछ उपाय किए जाते हैं, उनमें से एक उपाय है, जब आप स्नान करेंगे इस आंवला नवमी के दिन सुबह से शाम तक कभी भी योग कर सकते हैं। अब मान लेते हैं आप वीडियो लेट से देखते हैं, आपने स्नान कर लिया है तो फिर आप नियम भी कर सकते हैं। करेंगे क्या? सबसे पहली बात तो नहाने के समय आप शैम्पू करके नहाना है और माथे में थोड़ा सा आंवला लगाकर नहाएं। अगर उतना आपके पास सूखा पाउडर वगैरह नहीं है या कच्चा आंवला नहीं है तो आप नहाने के पानी में एक चुटकी आंवला ही डाल सकते हैं। अगर पाउडर वगैरह कुछ है तो, या फिर समूचा ही आंवला है तो, या आंवले के पत्ते मिलते हैं तो उसे भी डाल सकते हैं। अब मान लेते हैं आपके पास आंवला नहीं है, दिन भर में कभी तो मिल ही जाएगा, तब थोड़ा सा ज़रूर आप या तो माथे पे हल्का सा रख लें क्योंकि ये भगवान का प्रसाद है। और इस दिन कहानी सुनने का विधान है आंवला नवमी का, जरूर सुनिएगा। आंवला वृक्ष के नीचे खाना खाइएगा और जैसा हमने कहा नहाने के पानी में आंवला डालकर नहाइएगा और आंवला खाइएगा जरूर, पूरे परिवार के साथ थोड़ा थोड़ा ही सही लेकिन खाइएगा। इस दिन खाने से स्वास्थ्य पूरे साल उत्तम बना रहता है। दोस्तों, धन के लिए आप क्या करेंगे, आंवला नवमी के दिन एक हरा रंग का छोटा सा कपड़ा ले लें, नया कपड़ा हो तो ज़्यादा अच्छा। अब इस कपड़े में एक पूरा आंवला, टूटा हुआ मत लीजिएगा, एक पूरा आंवला बांध लें और भगवान से प्रार्थना करें कि प्रभु धन की कमी दूर ना हो, ये हम आंवला बांध रहे हैं अपने जीवन में धन के लिए, और फिर इसे संभाल कर रखें। आप चाहें तो पूजा स्थान पर रख सकते हैं या फिर अपने, आप व्यवसायी हैं तो गले पर भी रख सकते हैं। यकीनन धन नियमित रूप से आता रहेगा। अब हम बात करते हैं कर्ज से मुक्ति के लिए क्या करेंगे। हमने कहा था हम ढेर सारे चीज़ें आपसे शेयर करेंगे, तो कर्ज से मुक्ति के लिए इस आंवला नवमी के दिन आप एक आंवला जरूर दान कीजिए। अगर आप इस दिन नहीं कर सकते हैं तो चार पाँच दिन अभी कार्तिक के महीने के बचे हुए हैं, तो आप किसी भी दिन आंवला जरूर किसी को दान करें। आंवला दान करने से कर्ज की समस्या से क्विक जो होता है रिजल्ट मिलता है, जल्दी छुटकारा मिल जाता है। तो इस दिन ये जरूर कीजिएगा और संभव हो तो किसी गरीब को खाना जरूर खिलाइएगा या कुछ खाने पीने की सामान दीजिएगा, पैसे नहीं बल्कि खाने पीने की वस्तु। अगर आप साबुत अनाज देते हैं तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो आप खिला भी सकते हैं, ये भी बेहतर है।
दोस्तों, आंवला नवमी के दिन आप भगवान से प्रार्थना जरूर कीजिएगा सुखी जीवन और स्वास्थ्य का वरदान के लिए। फिर जल में आप आंवला डालकर नहाना है आपको, और अगर आंवला का वृक्ष आपके पास में है तो सात बार परिक्रमा करें, पूरब की तरफ अपना चेहरा करके और कपूर जलाकर आरती कीजिएगा। आंवले वृक्ष के नीचे अगर आप भोजन करते हैं तो यकीनन जीवन में ढेर सारी खुशियां भी मिलती है और जीवन पर्यंत धन की परेशानी आपको परेशान नहीं करती है। उपाय करके देखें, हंड्रेड परसेंट लाभ होगा। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।